जय अघोर हाड़ू। मेरे सभी साधक साधिकाएं भाई बहन को, सभी दर्शक भाई बहन को मेरा प्रणाम। फिर से कई सारे लोगों की मांग पे हमने दोबारा पूर्ण जानकारी के साथ harbush jin sadhna के वीडियो बनाने जा रहे हैं। चार साल पहले ये वीडियो हमने अपने चैनल में डाले थे। काफी लोगों ने इन साधना को पसंद भी किए थे और कई सारे लोगों ने इस साधना को सिद्ध करके एक अलग सी दुनिया में जी रहे अपने जीवन को। सुकून, शांति जो चीज है ये साधना करके मिलेगा। मैं दिल से आप सबको कह रहा हूं, जीवन में अगर सुकून और शांति दो चीज चाहते हो, ये साधना एक बार कर लीजिए। जीवन में आपको एक सच्चा मित्र की कमी है तो ये साधना एक बार करिए। जीवन में हर वक्त आपको डर सताता है तो ये साधना एक बार कर लीजिए। चलिए अब बात करते हैं कि harbush jin क्या चीज है और ये आपको क्या-क्या दे सकता है। ये साधना एक साधक को करना क्यों चाहिए। देखिए, जिन जो होता है दो प्रकार के होते हैं। एक तो पाक जिन्नात होते हैं या पाक जिन होते, दूसरा जो होता है नापाक जिन होते हैं। जो पाक जिन होते वो कोई भी बुरे कार्य नहीं करते अपने साधक के लिए, लेकिन जो नापाक जिन होते अपने साधक के लिए अच्छे वो बुरे दोनों कार्य करते। harbush jin जो है पूर्णतया पाक जिन है और ये हमेशा गोस्पक पीर के साथ चलता है। एक तरह का गोस्पर, गोस्पक पीर के सेवक मान लो। और ये जिन के पास उन्नीस हजार सात सौ इक्यासी जिन का ताकत है, तो समझ लो harbush jin कितना ताकतवर है। इसके पास उन्नीस हजार सात सौ इक्यासी जिन का ताकत है, ये एक जिन के पास। इसका नाम है harbush jin. गोस्पाक पीर के साथ चलता है, गोस्पाक पीर की ताकत भी इसके साथ रहता है। ये हमेशा पाक कार्य ही करता है, अच्छे कार्य ही करता है, अपने साधक के लिए कभी बुरे कार्य नहीं करता है, ना ही साधक के पूरे खानदान या साधक का किसी का नुकसान करता है, चाहे साधक से जाने अनजाने में गलती क्यों ना हो भी जाए। बहुत ही ताकतवर जिन है।
ये साधक को एक मित्र रूप में ये साधना किया जाता है। harbush jin की साधना एक मित्र रूप में किया जाता है। जरूरत पड़ने पे साधक की अगर बुरा दौर चल रहा है, बुरा समय चल रहा है, जरूरत पड़ने पे ये साधक को सोने की मोहरे गड़ाधन से निकाल के देता है। जरूरत पड़ने पे साधक को कहीं से पैसा ला के देता है। अगर साधक की बुरा समय पड़ चल रहा है, साधक बुरे कार्य नहीं करता है, साधक बोलता है कि हे मेरे मित्र जिन, harbush jin, मुझे कुछ कुछ पैसों की जरूरत है, आप मुझे कुछ पैसा दीजिए, तो वो कहीं से भी ला के देगा, लेकिन अच्छे कार्य के लिए, बुरे कार्य के लिए नहीं। harbush jin को हमेशा मित्र रूप में सिद्ध किया जाता है। और harbush jin के जो साधक होते हैं उसकी ओर कोई भी बुरे आंख बुरे नजर से देखता भी है, harbush jin उसके छक्के छुड़ा देता है, उसका बुरा हाल harbush jin कर देता है। बोलने की भी आवश्यकता नहीं है, क्योंकि harbush jin के मित्र का कोई दुश्मन होगा यह harbush jin को पसंद नहीं है। ये चौबीस घंटा अपने साधक की सुरक्षा देता है और अपने साधक को अगर गंभीर से गंभीर बीमारी भी हुआ है तो ये चुटकियों में ठीक करके देता है harbush jin, गोसपाक पीर की मदद से। और साधक के कहने पे harbush jin दूसरों का भी बीमारी ठीक कर देता है गोसपाक पीर की मदद से। जरूरत पड़ने पे साधक की कहने पे अच्छे कार्य के लिए harbush jin षटकर्म भी करता है अपने मित्र के लिए। ये गुलाम के तौर पे सिद्ध नहीं होता, ये सिर्फ मित्रों के चाहत रखने वाले व्यक्ति से सिद्ध होता है। आपको साधना करते वक्त सोचना है कि मुझे मेरे सामने जो आ रहा है वो मेरा अति प्रिय मित्र है, जो मुझे कभी सपने में भी धोखा नहीं देगा, क्योंकि शक्तियां कभी किसी को धोखा नहीं देते। इंसान की फितरत होते है धोखा देना, शक्तियों का फितरत नहीं। ये एक साधना ऐसा है जो कोयले की खदान से हीरा निकलना जैसे, सोने निकलना जैसे बात हुआ। इसे मित्र के रूप में सिद्ध किया जाता है। समाज में अच्छा व्यक्ति के रूप में harbush jin अपने साधक को हमेशा एक अच्छे छवि बना के रखता है। बड़े से बड़े मुसीबत से अपने साधक को निकलता है, ये निकालता है harbush jin. कितने भी बड़े से बड़े मुसीबत क्यों ना हो, कोर्ट कचहरी किसी भी तरीके का हालत में फंसा हुआ है इसका साधक, तो इसे वो वहां से निकल लाएगा। और ये मित्र रूप में सिद्ध होने के पश्चात ये एक ही रूप में इसको सिद्ध किया जाता है, वो है मित्र। ये जिन अपने मित्र को यानी साधक को जिन की दुनिया भी दिखाता है।
आपके साथ बैठ के खाना भी खाएगा, आपके साथ जरूरत पड़ने पे बिस्तर पे सोएगा, आपसे बात करेगा। एक सच्चा मित्र की तलाश जिसको है वो ये साधना करे। साथ में हर एक तरीके से सुरक्षा, हर एक चीजों के, हर एक परेशानी का निजात और हर एक चीजों का मुहैया कराता है harbush jin. इसे पुरुष सिर्फ मित्र रूप में सिद्ध कर सकते हैं और कोई स्त्री है या लड़की है वो इसे पति रूप में भी सिद्ध कर सकते हैं और मित्र रूप में भी सिद्ध कर सकते हैं। इतने नायब साधना। चलिए इसकी विधान पे बात करते हैं, इसकी साधना कैसे किया जाता है। ये एक रात्रि की साधना है। अगर कम से कम साधक 45 मिनट भी बैठ सकता है आसन के ऊपर तो ये साधना आसानी से उसको सिद्ध हो जाएगा। हम मन में साधना से बैठने से पूर्व मन को पाक साफ करके बैठ जाइए, ठीक। हरा आसन लगेगा जो बैठेंगे जिस आसन के ऊपर। वस्त्र आपका काला रहेगा। एक दिन की साधना है, रात्रिकालीन साधना है। माला इसमें रहेगा तस्बीह माला, ठीक। 1100 मंत्र की जाप करना है तस्बीह माला में, 101 दाने होते हैं। ये साधना आप घर की छत के ऊपर बैठकर कर सकते हैं, खुले मैदान पे बैठकर कर सकते हैं, खंडर पे बैठ के कर सकते हैं, कब्रिस्तान में बैठ के कर सकते हैं, बंद कमरे में भी कर सकते हैं। बंद कमरे का विधान थोड़ा सा अलग हो जाएगा। ये साधना में क्या क्या सामग्री लगेगा? एक सिगरेट लगेगा, गुलाब के फूल लगेगा, गुलाब के इत्र लगेगा, धूपबत्ती लगेगा, अगरबत्ती के लगेगा, एक चाकू लगेगा, लोहे की कील लगेगा। लोहे की कील घेरा बनाने के लिए, धूपबत्ती जगाने के लिए, गुलाब का फूल और गुलाब का इत्र harbush jin को बहुत ही पसंद होता है, तो ये रखना है। सिगरेट को जगाना है क्योंकि सिगरेट के धुएं से harbush jin और धूपबत्ती के धुएं से आकर्षित होता है, ठीक। बेहद ही आसान साधना है। भोग में सिर्फ मिठाई देना है, तस्बीह माला में बैठना है। हाँ, इसमें सिर्फ वज्रासन में बैठना होता है। हाँ, कोई व्यक्ति वज्रासन में नहीं बैठ पाता है तो वो सुखासन में बैठ सकता है। इसके सामने हर एक तरह का जिन फेल होता है, सिर्फ कयामत जिन को छोड़ के, क्योंकि इसके अंदर 19,781 जिन की ताकत है। समझ लो इसी बात से कितनी आसान तरीके से यह साधना किया जाता है। कोई डरावना अनुभव नहीं है, कोई परेशानी, डर, मौत की खौफ, ऐसा कुछ भी नहीं है। आपकी कोई बाल बांका नहीं होगा। वैसे भी हमारा शिष्य को आज तक किसी भी शिष्य को नुकसान नहीं हुआ है, ना ही आपको होगा, क्योंकि जो शिष्य हमसे एक बार दीक्षा लेता है हम उसकी पूर्ण सुरक्षा करते हैं। और harbush jin अपने मित्र को कभी नुकसान नहीं पहुंचाता है जो उसे मित्र रूप में सिद्ध करता है। इसकी एक नहीं दो मंत्र होता है। पहले तो जिन का आकर्षण मंत्र ग्यारह बार पढ़ा जाएगा, सिर्फ ग्यारह बार। उसके बाद जो मूल मंत्र है उसको ग्यारह सौ बार पढ़ा जाएगा, मतलब ग्यारह माला तस्बीह माला से। बेहद ही आसान साधना। जब harbush jin आने लगेगा आसपास तो नीला रंग की एक आदमी दिखाई देगा। आप उसे बोलोगे कि सामान्य इंसान जैसा दिखने के लिए वो सामान्य इंसान जैसा दिखेगा, बहुत ही खूबसूरत स्वरूप में आता है। बेहद ही बेहतरीन अच्छा साधना है ये साधना। आप मंगलवार, शनिवार, नौचंदी जुम्मेरात में कर सकते हैं, रमजान के महीने में भी कर सकते हैं, किसी भी चंद्र ग्रहण में कर सकते हैं, अमावस्या को कर सकते हैं, पूर्णिमा को कर सकते हैं, होली, दशहरा, दिवाली, नवरात्रि को किया जा सकता है। बेहद ही फायदेमंद और असरदार साधना है। harbush jin आपके पास खड़ा हो जाएगा ना, बड़े से बड़े शक्तियों का पसीना छुड़ा देगा ये। इतने ताकतवर जिन है ये। लेकिन एक बात ध्यान रखने की बात है, इसे कभी भी कोई गलत कार्य नहीं लेना है। आप <clears throat> harbush jin को नहीं बोलना है सिद्धि के बाद कि मुझे लड़की को बस में कर दो, मुझे उसके साथ संबंध बनाना है। कोई भी गलत कार्य के लिए harbush jin का इस्तेमाल ना करे, गलती से भी, वो तुरंत आपको छोड़ के चला जाएगा। जरूरत पड़ने पे वो आपको सजा भी दे सकता है। ये सिर्फ अच्छा कार्य के लिए लिया जाता है। जितने भी अच्छे कार्य बोलोगी ना इसको, वो करके दे देगा तुरंत। आप बोलोगे कि फलाने इंसान फलाने व्यक्ति को नुकसान पहुंचा रहा है, आप उसके रक्षा करो और फलाने व्यक्ति को सजा दे दो, वो तुरंत दे देगा। अच्छे कार्य के लिए ये हमेशा खड़ा रहता है, कोई भी बुरे कार्य ये नहीं करता है। जय अघोर हाड़ो।